नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 12 October 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शनिवार है, आश्विन मास शुक्ल पक्ष की आज दशमी तिथि है, श्रवण नक्षत्र है, धृति योग कौलव करण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज मकर राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के इक्कीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के सात मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज पूरे दिन और रात्रि सर्वार्थ सिद्धि योग है। आप जानते हैं इस योग का महत्व। कोई भी कार्य सर्वार्थ सिद्धि योग में प्रारंभ किया जाए, वो कार्य शीघ्र ही सिद्धि प्रदायक होता है। आज जयंती ग्रहण करने का दिन है और आज नीलकंठ पक्षी का दर्शन भी बेहद शुभ माना गया है। प्रिय दर्शकों, विजयादशमी अपने आप में सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त। ये मुहूर्त इतना श्रेष्ठ है, इसे स्वयं सिद्ध मुहूर्त कहा गया है। कोई भी कार्य प्रारंभ करना हो, यूं समझ लीजिए कि ये मुहूर्त विजयदायक है। चाहे व्यापार का आरंभ हो या कोई और भी कार्य, विशेष करके व्यापार इत्यादि प्रारंभ करने के लिए तो इससे श्रेष्ठ मुहूर्त हो ही नहीं सकता। विजयादशमी अद्भुत मुहूर्त है ये।
चले हल नहीं चले कुदारी और बैठे भोजन दे ही मुरारी। जी हां, कुंडली में बनने वाले ऐसे दस योग इस बात की सूचना देते हैं कि जातक बस भगवान का नाम लेते रहे, साधना के बल पर जीवन में उसको सब कुछ आसानी से प्राप्त हो जाएगा। बीते दिनों दस मैंने ऐसे सूत्र बताए थे जहां मैंने कहा था कि जीवन में सिर्फ और सिर्फ पुरुषार्थ के भरोसे जाइए। यहां मैं आपको कहना चाहूंगा कि जीवन में आप बस साधना के क्षेत्र में लगे रहिए, साधना आराधना करते रहिए, परम पिता पर भरोसा रखिए और आपके काम सारे बनते चले जाएंगे। दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य अद्भुत है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्र अवस्था में वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं और वहीं मंगल मिथुन में है। केतु और सूर्य युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं शुक्र और बुध युति बनाकर तुला में। चंद्रमा आज मकर में है, शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं, राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में चंद्रमा का संचरण आज स्वयं के नक्षत्र में है। देवगुरु बृहस्पति से नवम पंचम योग बनाए चंद्रमा गुरु की दृष्टि से दृष्ट है, मंगल की दृष्टि से भी ये दृष्ट है। तो वहीं राहु के साथ चंद्रमा का लाभ संबंध बना हुआ है। आज का ये दिन आपको किस तरह से प्रभावित करने वाला है? शनिवार का दिन कौन सी राशियां हैं जिनके लिए बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए? मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप? कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की।
17 अक्टूबर दिन गुरुवार, शरद पूर्णिमा है। उस दिन प्रसूति का स्नान का मुहूर्त, अन्न प्राशन व्यापार आरंभ करने का मुहूर्त, नया वस्त्र धारण करने का मुहूर्त, तो वहीं अपने कुल देवता को प्रतिष्ठित करने का मुहूर्त मिल रहा है। हल प्रवहण, बीज वपन, शस्त्र धारण, आवेदन पत्र लेखन का मुहूर्त, तो वहीं भूमि क्रय करना है तो उसका मुहूर्त, नूतन वधु कर्म, नई वधु घर में आई है उसके द्वारा हाथों कोई कार्य प्रारंभ कराना है, वाहन क्रय करना है। प्रिय दर्शकों, ये सभी कार्य सुबह आठ बज करके इकतीस मिनट से दस बज करके अड़तीस मिनट के बीच वृश्चिक लग्न में संपन्न किए जा सकते हैं। उस दिन उत्तर दिशा की यात्रा की जा सकती है। प्रिय दर्शकों, ये सभी जो मैंने मुहूर्त बताए हैं आज से ठीक पांच दिन बाद के हैं, आज के नहीं हैं। आज के जो मुहूर्त हैं वो आज से ठीक पांच दिन पूर्व ही मैंने बता रखे हैं। आज के मुहूर्त में आपने एक विशेष मुहूर्त सुना, कुल देवता के प्रतिष्ठा का मुहूर्त। ये है क्या, इसके बारे में आपको जरूर जानकारी चाहिए होगी, ले लेनी चाहिए। प्रिय दर्शकों, बहुत से लोग ऐसे हैं जो अब शहरों में निवास करने लगे हैं, गांव से वो बिल्कुल कट गए हैं, दूर हो गए हैं। गांव, गांव में उनके पितर, उनके कुल देवता का स्थान बनाया हुआ होता है और वर्षों वर्ष बीत जाता है, वो उनको देखने नहीं जाते, पूजा करने नहीं जाते। और असल में देखा जाए तो यही आपकी जड़ है। तना ऊपर का हिस्सा लाख चमक दमक के साथ होता है, लेकिन जड़ नाराज होता चला जाता है और एक ऐसा समय आता है कि आप कहीं के नहीं रह जाते। ये जो मुहूर्त आपको मिल रहा है वो इसी का है। अगर आप अपने कुल देवता को जहां रहते हैं, अपने पितृ को, कुल देवता को स्थापित करना चाहते हैं अपने जहां निवास स्थल के पास या आपके पास, उसी का ये मुहूर्त है। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के अब आपको चलूंगा। उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिषी बनना चाहते हैं, ज्योतिष को सीखकर अपने जीवन को सहज, सरल और सुगम बनाना चाहते हैं, तो इस लिंक को क्लिक करिए। ये एक प्लेलिस्ट है ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम का। इस प्लेलिस्ट के सभी नए पुराने वीडियोज एक एक करके देखिए और विश्वास मानिए आप ज्योतिषी बन जाएंगे। चलिए चलते हैं अद्भुत दस सूत्र की ओर। प्रिय दर्शकों, पहला सूत्र कहता है कि जन्म कुंडली में केतु और शनि का संबंध यदि कुंडली के अष्टम, ध्यान से सुनिएगा आज के सूत्र को, क्योंकि कई सारे ऐसे सूत्र हैं जो थोड़े अलग आपको सुनने को मिलेंगे। जन्म कुंडली के अष्टम या द्वादश में केतु और शनि की युति हो जाए अथवा केतु इन्हीं भाव में हो, अष्टम या द्वादश में, इन पर शनिदेव की दृष्टि हो जाए तो ऐसे जातक की स्थिति यही है। तपस्या कीजिए, साधना कीजिए और आत्मबल के साथ धैर्यपूर्वक जीवन में अपने सभी कठिनाइयों को पार करते चले चले जाइए, क्योंकि साधना के बल पर आपको सब कुछ प्राप्त होगा। अब बहुत ध्यान से समझिएगा आज के सूत्र को, क्योंकि श्रापित योग है और ऐसी स्थिति में जातक के जीवन में संघर्ष बना ही रहता है। लेकिन मैंने क्या कहा, साधना, इससे संबंधित बृहद चर्चा मैं पूर्व में कर चुका हूं, जब मैंने बताया था कि जब सुख भाव का मालिक या किसी और भाव का मालिक नवम में जा रहा है तो अच्छा रिजल्ट कर रहा है, लेकिन जब धर्म भाव का मालिक अष्टम वैराग्य में जा रहा है तो कष्ट क्यों, और वैराग्य का स्वामी लग्न में जा रहा है तो धर्म और वैराग्य तो एक दूसरे से लगभग जुड़े हुए हैं, तो कष्ट क्यों। असल में हम इसको केवल और केवल भौतिक सुख के दृष्टिकोण से देखते हैं। अब लीजिए आज वो सूत्र मैं आपको बता रहा हूं। ये कह रहा है कि आप साधना करते रहिए, साधना के दम पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। अगर जातक धनुलग्न का हो और देवगुरु बृहस्पति नवम भाव में अथवा बारहवें भाव में हो तो भी ऐसा जातक धर्म के क्षेत्र में बस लगा रहे, तपस्या करता रहे और बस अपने तपस्या के बल, बल पर ही वो हर तरह के भौतिक सुख को प्राप्त कर लेगा। कुंडली में मंगल और केतु की युति यदि कुंडली के छठवें, आठवें या बारहवें भाव में हो तब भी ऐसा व्यक्ति यदि दृढ़ संकल्प के साथ साधना करे तो उसको जीवन काल में हर तरह की वो उच्चतम सफलता प्राप्त हो जाएगी जो कि उसको मिलनी चाहिए, जो कि आम लोगों को मिलती है, बाकियों को मिलती है। शनि लग्न या दसम भाव में हो और उन पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि हो, शनि लग्नगत हो, दसम में हो, तो जातक के जीवन काल में कभी कोई काम वक्त पर नहीं होता। पर सूत्र पूरा कहता है कि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि से दृष्ट हो तो ऐसा जातक साधना करता रहे और साधना के दम पर उच्च सफलता, मान सम्मान सब कुछ हासिल कर लेगा। कुंडली में केतु नवम भाव अर्थात भाग्य भाव में स्थित हो और ऐसे केतु पर गुरु की दृष्टि हो तब भी ऐसा जातक साधना के दम पर, तपस्या के दम पर अपने जीवन काल में सब सुख सुविधा सफलता हासिल कर लेगा। यदि कुंडली के दसम भाव में शुक्र और केतु की युति हो तो भी ऐसा जातक अपने कार्य क्षेत्र में साधना और तपस्या के बल पर सफलता हासिल कर ही लेता है। प्रिय दर्शकों, राहु बारहवें में स्थित हो और ऐसे राहु पर शनि की दृष्टि हो, ध्यान से समझिएगा, ये कारागार योग प्रबल कारागार योग बनेगा। लेकिन अब जाहिर सी बात है कि ये कहना क्या चाहता है सिद्धांत, ये कहना चाहता है ऐसा जातक साधना के बल, साधना में लगा रहे, निरंतर मंत्र जप साधना तप करता रहे, उसे किसी न किसी तरह की विशेष सिद्धि प्राप्त कर लेनी चाहिए। जीवन में वो कभी असफल और परेशान नहीं होगा। शनि और चंद्रमा ये विषयोग है। यदि जन्म कुंडली के चतुर्थ भाव में यह युति हो तो जातक मानसिक रूप से बेहद अशांत होता है, लेकिन ऐसा जातक नित्य ध्यान करे, ध्यान पर ही नियंत्रण करना शुरू करे, तो भी ऐसा जातक अपने जीवन काल में साधना के दम पर, ध्यान के दम पर सब सुख हासिल कर लेता है। द्वादश भाव का मालिक केंद्र अथवा त्रिकोण में पर उच्च स्थिति में गुरु से दृष्ट हो, बारहवें का मालिक केंद्र अथवा त्रिकोण में हो, उच्च का हो और गुरु से दृष्ट हो, तो ऐसा जातक त्याग, तपस्या, साधना के दम पर जीवन में सभी भौतिक सुख हासिल कर लेता है। और दसवां सूत्र कहता है कि नवम भाव का स्वामी लग्न में स्थित हो और उस पर सूर्य की दृष्टि हो तो जातक साधना, तपस्या के दम पर धर्मनिष्ठ होकर जीवन में हर तरह की सफलता को हासिल कर लेता है। प्रिय दर्शकों, अब चूंकि बहुत से ऐसे सूत्र आपके सामने मैंने रखे जो कि आपके मन में कुतूहल उत्पन्न करेंगे और कुछ लोगों के मन में संशय, मैं दोनों का ही निराकरण कर देता हूं। देखिए, बहुत ध्यान से सुनिए और इस बात को समझना चाहते हैं तो आज से एक दो दिन पूर्व जो मैंने राशिफल में कर्म के लिए ही दस सिद्धांत बताए थे उसे पहले सुन लीजिए। अब बारी आती है आज के इन सूत्रों की। ये बात कभी मत भूलिए, कर्मण्येवाधिकारस्ते। भगवान श्री कृष्ण ने लोग क्या कहते हैं, कर्मण्येवाधिकार, कर्म कर्म किए जाओ, फल की चिंता मत करो। ये असल में गलत अर्थ है। बिना फल की चिंता किए कर्म किया ही नहीं जा सकता। कर्म करना है तो फल की चिंता करनी होगी, ये इसका अर्थ नहीं है। कर्मण्येवाधिकारः ते, कर्म पर ही आपका अधिकार है, मा फलेषु, फल पर नहीं। ये कहना चाह रहे हैं भगवान कृष्ण, न कि ये कह रहे हैं कि कर्म किए जाओ, फल की चिंता मत करो। फल की चिंता करे बिना कर्म किया ही नहीं जा सकता। कर्म करना है तो फल पहले सामने होना चाहिए कि हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि भाई फल ही तो उद्देश्य है। अगर हम फल को उद्देश्य हटा दें तो काम निरुद्देश्य हो जाएगा। तो भगवान कृष्ण ये नहीं कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि तुम जो कर्म कर रहे हो तुम्हारे कर्म पर ही तुम्हारा अधिकार है, फल पर नहीं। फल पर अधिकार नहीं हो सकता। जाहिर सी बात है, फल क्या है? परिणाम है, परिणाम पर हमारा अधिकार नहीं होता है। अब जरा ध्यान से सुनिए, जब भगवान श्री कृष्ण ने इतनी बड़ी बात कही कि कर्म पर ही अधिकार है और कर्म ही करके सब कुछ पाया जा सकता है, कर्म प्रधान ही विश्व रचि राखा वाली बात है, तो फिर ये दस सिद्धांत क्यों ऐसे मैंने बताए जो कि ये कह रहे हैं कि आप अकर्मण्य बन जाओ? नहीं, एकदम नहीं। आपने ध्यान से नहीं तब सुना, आपको या तो समझ में ही नहीं आया, आपको या तो समझ में ही नहीं आया, या आपने ध्यान से सूत्र को नहीं सुना। प्रिय दर्शकों, साधना करना क्या बच्चों का खेल है? साधना भी वही कर सकता है जो कर्मण्य हो। अकर्मण्य साधना कर ही नहीं सकता, यह मेरा दावा है। अकर्मण्य साधना क्या करेगा? निर्वीर्य वृक्ष कुछ उत्पन्न नहीं करता।
निर्वीर्य वृक्ष किसी को छाया तक नहीं दे सकता, वो क्या उत्पन्न करेगा? तो साधना भी वही करेगा जो कर्म में भरोसा रखता हो, जो कर्म करता हो, क्योंकि साधना अपने आप में सबसे कठिन कर्म है। साध लेना, साध लो, सामान्य सा शब्द है, तो साधना क्या इतना आसान हो सकता है? नहीं। ये सारे सिद्धांतों में, सूत्रों में ज्यादातर में आपने केतु को सुना होगा। ज्योतिष शास्त्र में केतु को आध्यात्म का कारक कहा गया है। शनि का साथ, राहु इत्यादि, सूर्य गुरु का साथ आपने सुना होगा। देखिए, ये सारे सिद्धांत असल में अकर्मण्य होने के लिए कह ही नहीं रहे हैं। ये कह रहे हैं कि आप जो भी करिए निर्लिप्त भाव से करिए, क्योंकि केतु मोक्ष का जब कारक ग्रह है, आध्यात्म का कारक ग्रह है, तो वो चाह छोड़कर करने की बात कर रहा, कह रहा है। चूंकि ये राशिफल का, का विषय है, अन्यथा विषय आगे बढ़ जाएगा, नहीं तो एक सामान्य सा सूरदास की आपने कहानी किंवदंती सुनी होगी कि सूरदास जी एक बार कुएं में गिर गए और वो जिद पर बैठे कि जब भगवान कृष्ण आएंगे निका, निकालने तभी निकलूंगा। भगवान कृष्ण आए और निकाल दिए, क्योंकि उनको दिखाई नहीं पड़ता और उसी जिद में बैठे थे, साधक थे। भगवान कृष्ण को दया आई, उन्होंने कहा भाई बार बार तुम गिर जा रहे हो, दिक्कत हो रही, तुम्हें आंख दे देता हूं। फिर से जानबूझ करके सूरदास जी गिरे, भगवान कृष्ण को बुलाते रहे, वो नहीं आए। भाई तुम्हें जब आंख दे ही दिया तो अब तुम खुद ही निकलो। असल में यहां साधना का अर्थ जो है, प्रकृति विवेक यहां दी हुई है, और साधना का यहां अर्थ है कि सोच समझ करके होश में रहते हुए और तब साधना की जाए। और असल में देखा जाए तो ये सारे सिद्धांत उसी तरफ इशारा कर रहे हैं कि ऐसे जातक को भाग्य का साथ आसानी से मिलने लगेगा। इसके लिए परमपिता हर जगह खड़े। क्यों? क्योंकि ये साधक भी है। अब बारी आती है कि आपका कर्म भी साधना और साथ-साथ जो हमारी बाकी की साधनाएं होती हैं, मंत्र साधना, गुरु द्वारा प्रदत्त मंत्र की साधना, तब आप दिन दूना रात चौगुना बढ़ते हैं। और ये मंत्र, ये जो सारे दसों के दसों सूत्र हैं, वो असल में यही कह रहे हैं। अब जाहिर सी बात है कि जब आप परमात्मा पर भरोसा करके कुएं में गिर जाते हैं तो वही बात होती है, चले हल नहीं चले कुदारी, और बैठल भो, बैठे भोजन दे ही मुरारी। फिर आपको कहने की आवश्यकता नहीं पड़ जाती कि मैंने किया, आप कहां किए, वो तो परमात्मा ने किया। तो अगर आपकी कुंडली में इसमें से एक भी सूत्र है तो पहले तो आप साधक होंगे, नहीं है तो हो जाना चाहिए। और इसके बाद आप अपने जीवन काल में अपने कर्म में लग जाइए, सब कुछ परमात्मा पर छोड़कर। और विश्वास मानिए, जो औरों को सौ करने के बाद नहीं मिलता, मेरा दावा है बीस करते करते आपको मिल जाएगा, अस्सी प्रतिशत की छूट आपके लिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि।
मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दसम में संचरण कर रहे हैं। ये चंद्रमा आज स्वयं के नक्षत्र में है। केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए। माता का विशेष रूप से सम्मान करिए। माता को प्रणाम करके ही आज घर से बाहर निकलिए। आपके सभी काम एक एक करके बनते चले जाएंगे। आज का दिन बढ़िया है आपके लिए। रोजमर्रा के सभी काम आपके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं और धन संबंधी मामलों में कहीं कोई परेशानी की स्थिति थी तो उससे आप शीघ्र ही मुक्ति पा लेंगे। कार्यक्षेत्र में कोई बड़ा कार्य आपको मिलने वाला है। यूं समझ लीजिए कि आपकी परीक्षा है और अगर आप इसे पार कर जाते हैं तो शीघ्र मान सम्मान में आपकी वृद्धि भी होने वाली है। करियर में कुछ बड़े फैसले आपको लेने पड़ सकते हैं, उसके लिए आप तैयार रहिए, उससे आपको फायदा मिलेगा। जरूरत पड़ने पर सलाह भी लीजिए। बाकी किसी पुरानी समस्या से जूझ रहे थे उससे मुक्ति मिलेगी। मूड आज आपका अच्छा रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में उन्नति की स्थिति कुल मिलाकर के फायदा देने वाला है दिन। नई नौकरी के कागजात पर साइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। व्यापारियों को व्यापार में फायदा। कार्यक्षेत्र में नए कार्य की शुरुआत, विशिष्ट लोगों से मुलाकात करनी है तो आज का दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। और कोई बड़ी खरीदारी करनी है वो भी कर सकते हैं। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज का दिन बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन सुखमय। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन बहुत बढ़िया, यानी कुल मिलाकर के देखा जाए तो मेष राशि के जातकों का आज का दिन बेहद खास दिखाई पड़ रहा है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। बात वृषभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज नवम का संबंध है। आज प्रातःकाल एक छोटा सा काम करिए, पांच पत्ता तुलसी जी का लेकर के उसका सेवन करिए खाली पेट, इससे आपको फायदा मिलेगा। जो भी काम करिए पूरी योजना के साथ करिए। कुल मिलाकर के दिन अच्छा है, इससे आपको फायदा मिलेगा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। कार्य क्षेत्र में सरकारी नौकरी करने वालों को उच्चाधिकारियों से थोड़ी परेशानी हो सकती है, लेकिन घबराने की आवश्यकता नहीं। किसी को धन उधार मत दीजिएगा। वाहन चलाते समय लापरवाही मत बरतिएगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से दिन बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय दिखाई पड़ रहा है। दाम्पत्य जीवन में यदि कोई परेशानी थी तो बीती बातों को भूलकर आगे बढ़ने में ही भलाई है। विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है और स्वास्थ्य के मामले में बस थोड़ी सावधानी की आवश्यकता है, बाकी कोई दिक्कत नहीं। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज काला है। निवेश अगर व्यापार इत्यादि में कहीं करते हैं तो कर सकते हैं। मिथुन के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से आपके अष्टम का संबंध। आज प्रातःकाल कोई भी सफेद मिष्ठान इत्यादि आपके पास हो तो सफाई कर्मी को या कहीं कोई गरीब भिखारी वगैरह हो तो उनको दे दीजिएगा। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः, इस मंत्र का 108 बार जप करिएगा। करियर में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। योजनाबद्ध ढंग से काम करिए। करियर में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, समझदारी के साथ करिए। व्यापारियों की बात करूं तो दिन आपके लिए बेहद अनुकूल है। योजनाबद्ध ढंग से काम करिए। व्यापार में किसी तरह की कोई कंफ्यूजन की स्थिति है तो पार्टनर से बातचीत करनी चाहिए। बहस विवाद से दूर रहना होगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। प्रेम संबंध में यदि कोई ऐसी बात थी जिसे गोपनीय रखना था, आज हो सकता है वो सार्वजनिक हो जाए, घबराइएगा मत। विद्यार्थियों के लिए बढ़िया है दिन। जरूरत पड़ने पर आपको आपके सीनियर से मदद मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पेट जन्य रोग की संभावना है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। बात कर्क की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज सप्तम का संबंध है। स्वयं के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा। आज पंचगव्य आपको मिल जाए तो पंचगव्य का सेवन करिए। चांदी के पात्र से जल पीजिए। माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, माता का सम्मान करिए। घर से बाहर जाने से पूर्व माता को प्रणाम करके ही जाइएगा। मान सम्मान में आपकी वृद्धि होगी। आसपास के लोग आपके लिए आज सहयोगी होंगे। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारियों से भी विशेष सहयोग मिलेगा। कुछ नया सीखने को मिलेगा। बस इतना ध्यान रखना है कि धैर्य जरूरी है। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होने वाला है। धन संबंधी मामलों में कहीं कोई दिक्कत थी तो वो दिक्कत दूर होगी। अचल संपत्ति से संबंधित कोई सौदा आपका नहीं हो पा रहा था, वो बात बन जाएगी। प्रेमियों के लिए दिन ठीक है। दाम्पत्य जीवन भी सुखद। और विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया है दिन। बस कड़ी मेहनत के लिए तैयार रहिएगा, दिन अच्छा है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। बात सिंह की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज षष्ठ का संबंध बन रहा है। प्रातःकाल खाली पेट पांच पत्ता तुलसी जी का लेकर के उसका सेवन करिए। दिन भर उत्साह में आपकी वृद्धि होगी। कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं, अवश्य करिए। पारिवारिक मामलों में कहीं कोई चिंता परेशानी थी तो वो दूर होगी। कार्यस्थल पर भी दिन बहुत अच्छा है। आपके द्वारा दिए गए प्रस्ताव का समर्थन होगा। नौकरी में पदोन्नति के योग हैं और कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, पर बिना जानकारी इधर की बात उधर मत करिएगा, आज लड़ाई बढ़ सकती है। सबके साथ संबंध मधुर बनाए रखने की कोशिश करिए। विद्यार्थियों के लिए सफलता प्रदायक है दिन। मन पढ़ाई में लगेगा। कोई प्रतियोगी परीक्षा है तो वहां भी आपको सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मुंह के छाले, दंत रोग, अगर इससे ग्रसित हैं तो ये परेशानी बढ़ेगी। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। बात कन्या की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज पंचम में है। स्वयं के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। सरसों के तेल में बिल्वपत्र डाल करके उस तेल से पूरे शरीर की मालिश करिए। इसके पश्चात स्नान करिए। आज आपका दिन बढ़िया बन जाएगा। महत्वाकांक्षा आपकी पूर्ण होगी। और यूं समझ लीजिए कि कोई बड़ा फैसला जो खुद के लिए करना है आज आप करिए। ऑफिस में आपको महत्व मिलेगा। इनकम और सेविंग दोनों अच्छी होगी। कोई अच्छा ऑफर मिलेगा, किस्मत का साथ मिलेगा।
सोचे हुए सभी काम आपके पूर्ण होंगे और सोचे हुए कार्य को प्रारंभ करने के लिए भी दिन अच्छा है। उत्साह, आत्मविश्वास के दम पर आज हर तरह से आप आगे बढ़िए, जोखिम ले सकते हैं। खुद को सिद्ध करने का इससे बेहतर आपको समय नहीं मिलेगा, पर दूसरों के भरोसे नहीं, जो करना है खुद के भरोसे। लव लाइफ ठीक है, कोई गलतफहमी उसे दूर करने का प्रयत्न करिए, एक ही बात पर अड़े मत रहिए। विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है, सफलता प्रदायक है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कहीं कोई परेशानी नहीं है। हाँ, पेट जन्य रोग थी तो उससे राहत आपको मिल जाएगी। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात तुला की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज चतुर्थ का संबंध। ये चंद्रमा आज स्वयं के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। सूर्योदय से घंटे तक आज निराहार रहिएगा। आठ समीपत्र ले जाकर के शिवलिंग पर अर्पित करिएगा, इससे दिन और उपयोगी हो जाएगा। माता को प्रणाम करके ही घर से बाहर जाइएगा। पिता के साथ संबंध को सुधारिएगा। दोस्तों से, भाइयों से सहयोग मिलेगा और कार्यस्थल पर भी दिन बढ़िया बीतेगा। सभी आपके काम की तारीफ करेंगे। बाकी थकान शाम होते होते आपको होने वाली है, लेकिन काम अधिक है सो कोई दिक्कत नहीं है। पार्टनरशिप में यदि काम करते हैं तो फायदा होगा। पैसों से संबंधित मामलों में कहीं कोई भुगतान इत्यादि करना है तो बहुत सावधानी बरतिए। जीवन साथी नाराज है तो उन्हें मनाने की कोशिश करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो बढ़िया रहने वाला है दिन, मन पढ़ाई में लगेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। और बात वृश्चिक की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज तीसरे का संबंध बन रहा है। स्वयं के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज गणेश जी के मंत्र का जप करिए। ओम गंगणपतये नमः, इस मंत्र का 108 बार जप कर लीजिएगा। और कोई भी ऑफर मिले भगवान गणेश का नाम लेकर के स्वीकार करिए। कार्यस्थल पर दिन बढ़िया रहने वाला है। अपनी बातों से आप किसी को भी आज प्रभावित कर सकते हैं, पर किसी का राज सार्वजनिक मत करिएगा। इधर की बात उधर मत करिएगा। प्रेमियों के लिए दिन अच्छा है, दाम्पत्य जीवन भी सुखमय। यदि परेशानी है, कलह है तो उसे दूर करने के लिए आज से बेहतर दिन आपको नहीं मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें कहीं कोई परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही। लंबी दूरी की यात्रा पर जा रहे हैं तो सावधानी के साथ, स्वास्थ्य यात्रा में खराब हो सकता है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। बात धनु की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज धनभाव का संबंध दूसरे का संबंध बन रहा है। ये चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। आज प्रातःकाल कवच अर्गला की लकी दुर्गा सप्तशती के प्रारंभ में आपको मिल जाएगा। इसका पाठ करिए या श्रवण करिए, दिन बेहतर हो जाएगा। कोई नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं, कर सकते हैं। कोई नया कार्य जिसकी प्लानिंग आपने पूर्व से कर रखी है उस काम को करिए। धन संबंधी मामलों में कहीं कोई चिंता थी वो दूर होगी। यात्रा आपके लिए लाभप्रद होगी और कार्यक्षेत्र में भी फायदा रहने वाला है। बस धीरज, धैर्य का साथ चाहिए आपको। बाकी लव लाइफ ठीक है, प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करिए, दाम्पत्य जीवन भी सुखद। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो सिर दर्द की शिकायत दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है।
बात मकर की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज राशि पर ही संचरण है। चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में संचरण करें। सूर्योदय के एक घंटे तक आप निराहार रहिए और शिवलिंग पर आठ समी का पत्र अर्पित करिए। कोई बड़ी यात्रा करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। जितने भी आपके जरूरी काम हैं एक एक करके पूर्ण होंगे। परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। नौकरी में भी सब कुछ अच्छा, जीवन ठीक ठाक है। बाकी कार्यक्षेत्र में कहीं कोई परेशानी थी वो दूर होगी। व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलने वाला है। जोखिम भरा कोई कार्य न करिए और सबसे जरूरी बात, दूसरों के भरोसे आज मत बैठिए। लापरवाही से बचिए, आलस्य से बचिए। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से दिन को मैं ठीक कहूंगा। दाम्पत्य जीवन में अगर कोई चिंता परेशानी थी वो दूर होगी, दाम्पत्य भी ठीक होगा। और स्वास्थ्य के मामले में मानसिक अशांति रहेगी। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात कुंभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से बारहवें में है। आज हनुमान जी के मंदिर में जाइए और जाकर के हनुमान जी का दर्शन कर लीजिए। सफेद चंदन का टीका अपने माथे पर प्रातःकाल अवश्य लगा लीजिएगा और साथ ही साथ आज ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः इस मंत्र का 108 बार जप कर लीजिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। यात्रा बहुत सावधानी के साथ करें, ना करें। लेन देन के दृष्टिकोण से दिन ठीक नहीं है। कार्यस्थल पर भी जरा शांत रहने का प्रयत्न करें। दूसरों के काम में दखलंदाजी न करें। पूर्व से चली आ रही परेशानी आज बड़ा रूप ले सकती है और वहीं आपका कोई मित्र आज आपके खिलाफ हो सकता है। कुल मिलाकर के स्थिति ऐसी बनेगी जहां आप मानसिक रूप से बहुत परेशान हों, अज्ञात भय से भयभीत होंगे। बाहर का भोजन नहीं करना, दाम्पत्य जीवन में भी थोड़ी परेशानी। और प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी देखें तो साधारण कहूंगा दिन को, यानी कुंभ राशि के जातकों को सावधानी बरतनी है। पेट जन्य रोग की शिकायत, अनिद्रा की शिकायत दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर हल्का हरा है। और मीन के जातकों की यदि हम बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज लाभ का संबंध है। आज भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए और साथ ही साथ आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए। किसी जरूरतमंद की मदद करिए। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारियों से सहयोग मिलेगा। मेहनत का नतीजा साफ दिखाई पड़ रहा है। यूं समझ लीजिए कि आपके सभी काम एक एक करके बनते दिखाई पड़ रहे हैं। सभी काम बनेंगे। कोई बड़ा फैसला करना है और कोई कड़ा फैसला करना है तो आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। धैर्य चाहिए आपके साथ बस। कोई पुरानी परेशानी थी उससे मुक्ति मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक है। स्वास्थ्य के मामले में भी कोई विशेष परेशानी नहीं। हाँ, जिनको थोड़ी बहुत पेट में एसिडिटी, गैस्ट्रिक वगैरह की तकलीफ है तो उनको दिक्कत हो सकती है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। लकी अंक चार, लकी कलर पीला। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।